नमस्कार छात्रों, मैं उमेश मसलेकर आकांक्षा sanskrit कोचिंग क्लासेस इस चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा नहीं है तो आई बटन पर क्लिक कीजिए, वहां आपको हमारा पिछला वीडियो दिखेगा। हम इस वीडियो में श्लोक पाँच से सात पढ़ेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पे कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में बताइए। अब हम श्लोक पांचवा पढ़ेंगे। हरिततरूणाम ललितलतानाम माला रमणीया कुसुमावली ही समीर चालिता स्यान्मे वरणीया नवमालिका रसालम मिलिता रुचिरम संगमनम शुचिपर्यावरणम्।
इस श्लोक का ANVAY, मैं हरित तरुणाम ललित लतानाम माला रमणीया समीरचालिता कुसुमावली ही वरणीया स्यात्। नवमालिका रसालम रुचिरम संगमनम मिलिता।
shuchiparyavaranam.
इस श्लोक का अर्थ यह है, मेरे पेड़ों की और सुंदर लताओं की रमणीय माला चुनने योग्य है। हवा से चलाई गई मतलब हिली हुई फूलों की पंक्ति हो, मिली हुई नवमालिका और आमों का सुंदर संगम हो।
यह पर्यावरण शुद्ध हो।
अब इस श्लोक के संधि विग्रह। इस श्लोक में केवल एक संधि विग्रह है, स्यान में। इस संधि का विच्छेद है स्यात प्लस में। PARYAYPADANI, माला इस शब्द का पर्याय पद है पंक्ति ही। समीरः इस पद का पर्याय पद है वायुः अथवा समीरणः। कुसुमम इस शब्द का पर्याय पद है पुष्पम अथवा प्रसूनम। रसालः इस शब्द का पर्याय पद है आम्रम। रुचिरम इस शब्द का पर्याय पद है सुंदरम। लता इस शब्द का पर्याय पद है वल्ली।
अब समास। हरित तरुणाम, इसका विग्रह है हरिताः तरवः तेषाम। समास का नाम है कर्मधारय समास। ललित लता नाम, इस समास का विग्रह है ललिताः लताः तासाम। समास का नाम है कर्मधारय समास। कुसुमावली ही, इस समास का विग्रह है कुसुमा नाम आवली ही। समास का नाम है षष्ठी तत्पुरुष समास। और अंत में नवमालिका, इस समास का विग्रह है नवा मालिका और समास का नाम है कर्मधारय समास। अब हम छठा श्लोक पढ़ेंगे। ऐ चल बंधो खगकुल कलरव गुंजित वनदेशम पुरकलरव संभ्रमित जनेभ्यो धृत सुख संदेशम चाकचिक्य जालम नो कुर्याज्जीवित रसहरणम शुचिपर्यावरणम्। इस श्लोक का ANVAY ऐ बंधो खगकुलरव गुंजित वनदेशम चल पुरकलरव संभ्रमित जनेभ्यः धृत सुख संदेशम चाकचिक्य जाल जीवित रसहरणम नो कुर्यात शुचिपर्यावरणम्। इस श्लोक का अर्थ, अरे बंधु, पक्षियों के समूह की ध्वनि से गुंजित वन प्रदेश में चल, नगर के शोर से भ्रमित लोगों के लिए सुख संदेश को धारण कर, चकाचौंध भरी दुनिया को जीवन के रस का हरण नहीं करना चाहिए।
यह पर्यावरण शुद्ध हो।
इस श्लोक के संधि विग्रह संभ्रमित जनेभ्यो धृत सुख संदेशम, इस संधि का विच्छेद है संभ्रमित जनेभ्यः प्लस धृत सुख संदेशम। कुर्यात् जीवित रस हरणम, इस संधि का विच्छेद है कुर्यात् प्लस जीवित रस हरणम। अब PARYAYPADANI और VILOMPADANI। बंधुः, इस शब्द का पर्याय पद है भ्राता। खगः, इस शब्द का पर्याय पद है पक्षी अथवा विहगः। रवः, इस शब्द का पर्याय पद है ध्वनिः अथवा ध्वानः।
पुरः इस शब्द का पर्याय पद है नगरम अथवा अधिष्ठानम। अब विलोम पद, सुखम का विलोम पद है दुखम। अब इस पाठ का हम अंतिम श्लोक, सातवां श्लोक पढ़ेंगे। प्रस्तर तले लता तरु गुल्मा नो भवन्तु पिष्टाः, पाषाणी सभ्यता निसर्गे स्यान्न समाविष्टा, मानवाय जीवनम कामये नो जीवन्मरणम शुचिपर्यावरणम्। अब इस श्लोक का Anvay. प्रस्तरतले लता तरु गुल्माः पिष्टाः नो भवन्तु, पाषाणी सभ्यता निसर्गे समाविष्टा न स्यात्। अहं मानवाय जीवनं कामये, जीवनं मरणं न कामये। श्लोक का अर्थ, लता वृक्ष और झाड़ी पत्थरों के तल में न पिसे, पाषाणी सभ्यता प्रकृति में समाविष्ट न हो। मैं मानव के लिए जीवन की कामना करता हूँ, ना कि जीते हुए मरण की। यह पर्यावरण शुद्ध हो। इस श्लोक में केवल एक ही संधि है, स्यान्न। इसका विच्छेद स्यात् प्लस न इस प्रकार है। PARYAYPADANI। प्रस्तरः इस शब्द का पर्याय पद है पाषाणः अथवा अस्मा। कामये इस शब्द का पर्याय पद है इच्छामि वांछामि। छात्रों, आपको हमारा यह वीडियो, वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हमारा यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में।